आप लोगों के डिमांड पर यह वीडियो बना रहा हूँ। अगर आपके पास एटीएम कार्ड नहीं है या फिर किसी भी बैंक में अकाउंट नहीं है और आप Google pay use करना चाहते हैं, Google pay में अकाउंट बनाना चाहते हैं, तो किस तरीके से अकाउंट बना सकते हैं, किस तरीके से Google pay use कर सकते हैं, इसी के बारे में डिटेल्स के साथ आपको बताने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले Google pay को डाउनलोड करेंगे, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डाउनलोड करने के बाद इसको ओपन करेंगे और यहाँ पर एक मोबाइल नंबर इंटर करके कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको फिर से क्या करना है, एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो आपके मोबाइल नंबर को वेरीफाई करेगा, आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा, ठीक है। उसके बाद मोबाइल नंबर वेरीफाई हो जाएगा और आप Google pay में लॉगिन हो जाएंगे। Google pay में आपको वॉलेट का ऑप्शन नहीं मिलता है कि Google pay में अकाउंट बनाकर वॉलेट यूज कर सके। यहाँ पर आपको ऐड bank account का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे बैंकों का लिस्ट आ जाएगा। इनमें से किसी भी अकाउंट को आप Google pay में ऐड करके Google pay use कर सकते हैं। और आपके पास तो कोई अकाउंट है नहीं, तो आप किस तरीके से अकाउंट को Google pay में ऐड करेंगे, तो यही चीज बताने के लिए मैं आपके सामने ये वीडियो बना रहा हूँ। देखिए, आपके पास तो किसी भी बैंक में अकाउंट है नहीं, तो आपको क्या करना होगा, ऑनलाइन आपको एक अकाउंट ओपन करना होगा। तो यहाँ पर मैं आपको दो अकाउंट रिकमेंड करूंगा जिसमें आप घर बैठे पाँच मिनट के अंदर अंदर अकाउंट ओपन कर सकते हैं। आपको ब्रांच विजिट करने की जरूरत नहीं है, आपको कहीं पर जाने की जरूरत नहीं है। पाँच मिनट के अंदर अंदर अकाउंट ओपन कर लेंगे। उसके बाद उस अकाउंट को Google pay में ऐड करके आप Google pay use कर सकते हैं। Number one, jio payment bank. अगर आपका किसी भी बैंक में अकाउंट नहीं है तो आप क्या करेंगे, घर बैठे पाँच मिनट के अंदर अंदर आप jio payment bank में अकाउंट ओपन कर सकते हैं। किस तरीके से अकाउंट ओपन किया जाता है, मैंने प्रॉपर वीडियो बना दिया है, वो वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ किस तरीके से ओपन कर सकते हैं ताकि आपका पूरा डाउट क्लियर हो जाए। Jio payment bank account open करने के लिए सबसे पहले प्ले स्टोर से माई जियो एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेंगे। इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डाउनलोड करने के बाद इसको ओपन करेंगे। अब यहाँ पर उस मोबाइल नंबर को एंटर करेंगे जिस मोबाइल नंबर से आप jio payment bank account open करना चाहते हैं। तो मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपसे कुछ परमिशन मांगेंगे, आपको अलाउ कर देना है। तो आप माई जियो एप्लीकेशन में लॉगिन हो जाएंगे। तो jio payment bank account open करने के लिए आपको क्या करना है, थोड़ा इधर स्लाइड करेंगे तो यहाँ पर आपको बैंक का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो अकाउंट ओपन करने के लिए आपको let's get started इस पर आपको क्लिक कर देना है। अगर आपके मोबाइल में दो सिम लगा हुआ है तो यहाँ पर आपको सिम का सिलेक्शन करना है, ठीक है। अगर एक ही सिम लगा हुआ है तो आपको सिम का सिलेक्शन नहीं करना है, अपने सिम को वेरीफाई करना है, ठीक है। तो आपके मोबाइल में रिचार्ज भी होना चाहिए, तभी आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई होगा। अब यहाँ पर एम पिन सेट कर लेंगे। जब भी आप अपने बैंक में लॉगिन करेंगे एम पिन की जरूरत होगी, उसके बाद आपको प्रोसीड कर देना है। अकाउंट ओपन करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए ज्वाइन नाउ का बटन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे।
देन यहाँ पर आपको लेस स्टार्ट पर क्लिक कर देना है। तो आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा, ओटीपी ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। उसके बाद आपको सबमिट कर देना है। यहाँ पर कुछ टर्म और कंडीशन है, आपको इसको एक्सेप्ट कर लेना है। तो यहाँ पर I accept पर क्लिक करेंगे। उसके बाद केवाईसी डिटेल्स के लिए डॉक्यूमेंट देना होगा। उसके लिए आपको get my document from DigiLocker, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अगर आपका डिजी लॉकर में अकाउंट बनाया हुआ है तो यहाँ पर आप मोबाइल नंबर इंटर करेंगे या फिर आधार नंबर इंटर करेंगे या फिर आप यूजर नेम इंटर करेंगे। उसके बाद साइनिंग विद ओटीपी पर क्लिक करेंगे। लेकिन अगर आपका डिजी लॉकर में अकाउंट बनाया हुआ नहीं है, फिर भी घबराने वाली कोई बात नहीं है। यहाँ पर आप आधार नंबर इंटर कर देंगे, उसके बाद साइनिंग विद ओटीपी इस पर क्लिक कर देंगे। तो आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को यहाँ पर इंटर करेंगे और कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। तो मेरा डिजी लॉकर में अकाउंट बनाया हुआ है, इसलिए यहाँ पर सिक्योरिटी पिन इंटर करने का ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पर मैं सिक्योरिटी पिन इंटर करके सबमिट करूंगा तो साइनिंग हो जाऊंगा। लेकिन अगर आपका डिजी लॉकर में अकाउंट बनाया हुआ नहीं है तो आपको यहाँ पर सिक्योरिटी पिन पहले सेट करना होगा। आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा, तो सिक्स डिजिट का पिन सेट कर लेंगे और सबमिट कर देंगे। तो आप डिजी लॉकर में साइनिंग हो जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको अलाउ कर देना है, तो डिजी लॉकर से jio payment bank आपके डॉक्यूमेंट को फेच कर लेगा। यहाँ पर आपका पहला स्टेप कंप्लीट हो चुका है। अब आपके सामने दूसरा स्टेप आ चुका है। यहाँ पर आपका पर्सनल डिटेल शो हो रहा है, जो कि आधार कार्ड से ले लिया गया है, डिजी लॉकर से फेच कर लिया है। अब यहाँ पर आपको ईमेल आईडी इंटर कर देना है। तो ईमेल आईडी इंटर करने के बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। अब यहाँ पर आपको फाइनेंशियल डिटेल्स फिल करना है। उसके बाद इस टर्म और कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे और नेक्स्ट कर देंगे। अगर आप नॉमिनी को ऐड नहीं करना चाहते तो यहाँ पर नो करेंगे और नेक्स्ट कर देंगे। तो आपके सामने पूरा डिटेल्स आ जाएगा, पूरा प्रीव्यू आ जाएगा। अब एक मरतबा चेक कर लीजिएगा, अगर गलत नजर आए तो एडिट पर क्लिक करके आप एडिट कर सकते हैं। प्रीव्यू कर लेने के बाद आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। अब आपको फुल केवाईसी करना होगा। अब वीडियो केवाईसी के थ्रू फुल केवाईसी कर सकते हैं। उसके बाद आपको प्रोसीड कर देना है। वीडियो केवाईसी के लिए आपको ऐसी जगह फाइंड करना है जिसमें लाइटिंग अच्छी हो, ठीक है। और आपको पैन कार्ड को अपने हाथ में ले लेना है। उसके बाद व्हाइट पेपर और एक कलम भी ले लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, start call with the agent, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपसे कुछ परमिशन मांगेगा, आपको यहाँ पर अलाउ कर देना है। तो आपका जो कॉल है वो एजेंट के साथ कनेक्ट होगा। तो कॉल एजेंट के साथ कनेक्ट हो चुका है। कॉल कनेक्ट हो जाने के बाद कुछ क्वेश्चंस करेंगे और यहाँ पर पैन कार्ड शो कराने को कहा, तो मैं यहाँ पर मैंने पैन कार्ड शो करा दिया। उसके बाद फिर मेरा फोटो कैप्चर किया। इतना काम करने के बाद वीडियो केवाईसी कंप्लीट हो गया। वीडियो केवाईसी कंप्लीट हो जाने के बाद दो से तीन घंटे के अंदर अंदर jio payment bank एक्टिवेट हो जाएगा। और जब एक्टिवेट हो जाएगा तब jio payment bank को गूगल पे में ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो अकाउंट एक्टिवेट हो जाने के बाद फिर गूगल पे को ओपन करेंगे और यहाँ पर आपको ऐड bank account पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको jio payment bank सर्च करना है और यहाँ पर आपको इस पर टैप कर देना है। उसके बाद कंटिन्यू, तो आपके मोबाइल नंबर को वेरीफाई करेगा और आपके अकाउंट को फाइंड करेगा, ठीक है। उसके बाद jio payment bank Google pay में ऐड हो जाएगा। अब आपको यूपीआई पिन सेट करना है तो फिर क्या करेंगे, माई जियो एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद बैंक के सेक्शन में जाएंगे और यहाँ पर आपको jio payment bank के डैशबोर्ड को ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको प्रोफाइल पर क्लिक करना है, फिर यहाँ पर आपको कार्ड्स पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपको jio payment bank का वर्चुअल डेबिट कार्ड दिख जाएगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, डेबिट कार्ड के आखिरी छह नंबर को आपको नोट कर लेना है और यहाँ पर आपको गूगल पे में यहाँ पर इंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक्सपायरी मंथ और ईयर इंटर करना होगा। तो आप क्या करेंगे, jio payment bank के डेबिट कार्ड में आपको एक्सपायरी मंथ और ईयर मिल जाता है, इसको नोट कर लेंगे। यहाँ पर ग्यारह दो हज़ार सैंतीस लिखा हुआ है, तो आपको क्या करना है, ग्यारह सैंतीस इंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा, ठीक है। उस ओटीपी के यहाँ पर इंटर कर देंगे, नेक्स्ट करेंगे और यहाँ पर आपको यूपीआई पिन सेट कर लेना है, ठीक है। एक मरतबा इंटर करेंगे, उसके बाद यहाँ पर आपको दोबारा इंटर करना है ताकि आपका जो यूपीआई पिन है बिल्कुल कन्फर्म हो जाए। उसके बाद आपको ओके कर देना है तो यूपीआई पिन सेट हो जाएगा। उसके बाद आप jio payment bank से Google pay use कर सकते हैं। यहाँ पर आपको स्कैन एंड पे का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करके किसी भी क्यूआर कोड को स्कैन करके पैसा पे कर सकते हैं। चलिए मैं आपको क्यूआर कोड स्कैन करके पैसा पे करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैंने क्यूआर कोड को स्कैन कर लिया है। स्कैन करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, अमाउंट इंटर कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट, अब यहाँ पर आपको यूपीआई पिन इंटर कर देना है जो आपने यूपीआई पिन सेट किया है। उसके बाद ओके करेंगे तो पैसा ट्रांसफर हो जाएगा। नंबर टू, अगर आपके पास एटीएम कार्ड नहीं है या फिर आपके पास किसी भी बैंक में अकाउंट नहीं है और आप Google pay use करना चाहते हैं तो आप airtel payment bank में भी अकाउंट ओपन कर सकते हैं। airtel payment bank में भी पाँच मिनट के अंदर अंदर अकाउंट ओपन हो जाता है। घर बैठे आपको कहीं पर भी जाने की जरूरत नहीं है। किस तरीके से अकाउंट ओपन कर सकते हैं, मैंने डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो का लिंक दे दिया है, उस वीडियो को देखकर आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अकाउंट ओपन कर लेने के बाद फिर गूगल पे को ओपन करेंगे, यहाँ पर airtel payment bank पर क्लिक करेंगे, उसके बाद कंटिन्यू, तो आपके मोबाइल नंबर को फाइंड करेगा, ठीक है। उसके बाद airtel payment bank Google pay में ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए airtel payment Google pay में ऐड हो गया है। यहाँ पर आपको यूपीआई पिन सेट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि airtel payment bank में अकाउंट ओपन करते समय ही यूपीआई पिन सेट करने का ऑप्शन आ जाता है, एम पिन सेट करने का ऑप्शन आ जाता है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से आप Google pay use कर सकते हैं। देखिए, Google pay use करने के लिए आपके पास किसी भी बैंक में अकाउंट होना चाहिए। अगर आपके पास अकाउंट नहीं है तो पाँच मिनट के अंदर अंदर jio payment bank में या फिर airtel payment bank में अकाउंट ओपन कर लीजिए। उसके बाद उस अकाउंट को गूगल पे में ऐड करके Google pay use कर सकते हैं। तो दोनों वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, किस तरीके से आप jio payment bank account open कर सकते हैं डिटेल्स के साथ, किस तरीके से airtel payment bank account open कर सकते हैं, दोनों वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो पहले उन दोनों वीडियो को देख लीजिए, उसके बाद फिर इस वीडियो को देखना, तब आप आसानी के साथ airtel payment bank को या jio payment bank को गूगल पे में ऐड कर पाएंगे। तो I hope आपको वीडियो काफी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो लाइक करिए, शेयर करिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस।